Hi everyone, welcome back to Women Circle. आज मैं बात करने वाली हूँ कि बच्चेदानी का मुंह बंद क्यों हो जाता है, इसके बंद होने की क्या वजह होती है। क्योंकि अगर बच्चेदानी का मुंह बंद है, वो नहीं खुलता है, तो एक महिला कभी प्रेग्नेंट नहीं हो पाती। और बहुत सारी महिलाओं के साथ ये परेशानी होती है कि बच्चेदानी का मुंह बंद होने की वजह से वो प्रेग्नेंट नहीं हो पाती, वो माँ नहीं बन पाती हैं। क्योंकि जब तक बच्चेदानी का मुंह नहीं खुलेगा तो स्पर्म जो होगा वो अंदर इंटर नहीं कर पाएगा और उस वजह से आप प्रेग्नेंट नहीं हो पाएंगी। तो ऐसा इसलिए होता है कि जो बच्चेदानी का मुंह होता है यानी सर्विक्स उसको बोला जाता है, तो उस जगह पे सूजन आ जाती है। तो जब बच्चेदानी के मुंह पे सूजन आ जाती है तो उस सूजन की वजह से वो मुंह बंद हो जाता है या बहुत छोटा हो जाता है या बिल्कुल ही बंद हो जाता है, जिस वजह से बहुत सारी महिलाएं जो होती हैं वो माँ नहीं बन पाती हैं। और जब बच्चेदानी का मुंह बंद हो जाता है और मेडिकल में इस कंडीशन को Cervicitis बोला जाता है। अब इसके होने के कई कारण होते हैं जिसकी वजह से बच्चेदानी का मुंह बंद हो जाता है और इसके कई लक्षण भी होते हैं जिससे आप पता लगा सकती हैं कि आपके बच्चेदानी का मुंह बंद तो नहीं है। और उसके बाद वीडियो के अंत में इसके कुछ घरेलू उपाय भी मैं बताऊंगी जिसको करके आप अपनी बच्चेदानी के मुंह पर जो सूजन आ गई है, जिसकी वजह से बच्चेदानी का मुंह बिल्कुल बंद हो गया है, और उसको आप सही कर सकती हैं कुछ घरेलू तरीके से। तो वीडियो के लास्ट में मैं वो भी बताऊंगी, इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा जिससे कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और प्लीज़ वीडियो अगर पसंद आएगी तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे पहले मैं बात करती हूँ कुछ ऐसे कारण के बारे में जिस वजह से आपके बच्चेदानी का मुंह बिल्कुल बंद हो जाता है, जिस वजह से वहाँ पे सूजन आ जाती है और मुंह बिल्कुल बंद हो जाता है। तो उसमें कई सारे कारण हैं, जिसमें पहला पॉइंट है आपका अनहाइजीनिक तरीके से रिलेशन बनाना, यानी कि जब आप फिजिकल रिलेशनशिप मेंटेन करती हैं उस टाइम पे आप हाइजीन का ध्यान नहीं रखती हैं, आप बहुत ज़्यादा अनहाइजीनिक रिलेशन बनाती हैं, तो उस टाइम में बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपके bachedani me sujan आ सकती है, बच्चेदानी के मुंह पे सूजन आ सकती है। तो इस चीज़ के चांसेस बढ़ जाते हैं। एक कारण ये हो गया। और दूसरा कारण होता है इन्फेक्शन की वजह से, यानी कि आप अपनी वेजाइना की साफ़ सफाई का ध्यान नहीं रखती हैं, आप अपनी पैंटी वगैरह का ध्यान नहीं रखती हैं, आप कई कई दिन तक एक ही पैंटी पहनती हैं, तो आप इस तरह की सफाई का ध्यान नहीं रखती हैं, जिस वजह से इन्फेक्शन हो सकता है और उस इन्फेक्शन की वजह से आपकी बच्चेदानी के मुंह पर सूजन आ सकती है। और अगला है आपकी गलत लाइफस्टाइल। अगर आपकी लाइफस्टाइल ऐसी है कि आप बहुत ज़्यादा बैठी रहती हैं, बिल्कुल काम वगैरह आप बहुत कम करती हैं, तो ऐसी कंडीशन में भी कई बार बच्चेदानी में सूजन आ जाती है, उसके मुंह पे सूजन आ जाती है, क्योंकि जब आप बहुत ज़्यादा देर तक बैठी रहती हैं या बैठने ही वाला काम करती हैं तो पेट पे बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है, ख़ास करके आपके पेट के निचले हिस्से पे यानी कि आपके पेल्विक एरिया में बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है और उस प्रेशर की वजह से धीरे-धीरे बच्चेदानी में सूजन आने लगती है। और इसका एक और कारण होता है जो कि काफ़ी मेन रीज़न भी हो सकता है, वो है आपका मोटापा। अगर आप अपने वेट को मेंटेन नहीं रखती हैं, आप अपने वेट को कंट्रोल नहीं करती हैं, बहुत ज़्यादा आपका वेट होता जा रहा है और उस जगह पे बहुत ज़्यादा चर्बी इकट्ठा हो गई है, तो उस वजह से आपके बच्चेदानी में चर्बी भी इकट्ठा हो सकती है और आपके बच्चेदानी पे सूजन आ सकती है, उसके सर्विक्स का मुंह बंद हो सकता है। तो एक ये कारण भी हो सकता है। तो ये तो कई सारे कारण हो गए जो मैंने आपको बताए हैं। अब मैं इसके कुछ लक्षण बता रही हूँ जिससे आप ये पता लगा सकती हैं कि आपके बच्चेदानी में या बच्चेदानी के मुंह में सूजन तो नहीं है। तो उसमें सबसे पहला लक्षण तो यही है कि अगर आप काफ़ी लंबे समय से ट्राई कर रही हैं प्रेग्नेंट होने के लिए, लेकिन फिर भी आप कंसीव नहीं कर पा रही हैं, तो उसका एक बहुत बड़ा कारण ये हो सकता है कि शायद आपके बच्चेदानी का मुंह बंद हो, उस पर सूजन हो, तो जब मुंह नहीं खुल रहा है तो आप कभी भी प्रेग्नेंट नहीं हो पाएंगी। तो एक बहुत बड़ा लक्षण तो ये हो गया। अब जो दूसरा इसका लक्षण है वो ये है कि आपका इर्रेगुलर पीरियड, अगर आपका पीरियड रेगुलर नहीं है, अगर कभी-कभी वो टाइम से पहले आ जा रहा है या कभी-कभी वो लेट से आ रहा है, डिले होके आ रहा है, अगर इस तरह से आपका पीरियड आ रहा है और उसी के साथ-साथ आपको फ्लो बहुत ज़्यादा हो रहा है या कभी-कभी बहुत कम हो रहा है, तो इसकी वजह भी हो सकती है कि आपके बच्चेदानी के मुंह पे या बच्चेदानी में सूजन हो। और इसके साथ-साथ आपका पीरियड हमेशा पेनफुल होता है, जब भी आपको पीरियड आता है तो उस दिनों में आपको पेन पेट के निचले हिस्से में बहुत ज़्यादा महसूस होता है, तो ये भी लक्षण है कि आपके बच्चेदानी के मुंह पे सूजन हो सकती है। और अगर आपको रिलेशन के टाइम, जब भी आप फिज़िकल रिलेशन बनाती हैं उस टाइम में अगर आपको दर्द महसूस होता है तो ये भी कहीं ना कहीं एक लक्षण है कि आपके बच्चेदानी के मुंह पे सूजन हो सकती है। और इसके अलावा अगर आपकी नाभि के नीचे दाएं या बाएं साइड में कहीं भी आपको दर्द महसूस होता है, बराबर दर्द रहता है, तो ये भी एक संकेत देता है कि आपके बच्चेदानी में यानी आपके सर्विक्स पे सूजन है। और अगर आपको येलो कलर का डिस्चार्ज हो रहा है, उसके साथ साथ बहुत बैड स्मेल आ रही है, तो अगर आप आपको सिर्फ डिस्चार्ज हो रहा है तो कभी कभार येलो हो जाता है, वैसे बहुत ज़्यादा येलो डिस्चार्ज नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर आपको येलो डिस्चार्ज हो रहा है और साथ में बहुत ज़्यादा बदबू भी आ रही है तो इसका भी मतलब है, ये एक लक्षण है कि आपके बच्चेदानी में कुछ चीज़ें सही नहीं हैं, bachedani me sujan है या बच्चेदानी के मुंह पे सूजन है, बच्चेदानी का मुंह बंद हो रहा है, तो ये भी एक लक्षण हो सकता है। और इसके साथ ही साथ आप जब यूरिन पास करती हैं उस टाइम में आपको दर्द होता है या आपके प्राइवेट पार्ट में बहुत ज़्यादा इचिंग होती है, खुजली होती है, तो ये सारे सिम्टम्स भी हैं कि आपके बच्चेदानी में या बच्चेदानी के मुंह पे सूजन है। तो ये कई सारे लक्षण हो गए जिससे आप पता लगा सकती हैं कि आपके बच्चेदानी में सूजन तो नहीं है।
अब मैं बात करती हूँ कुछ घरेलू उपाय के बारे में जिसको आप अपने घर में आसानी से कर सकती हैं और आप अपनी बच्चेदानी की सूजन को, उसके मुंह की सूजन को आसानी से सही कर सकती हैं। सबसे पहले तो आप अपनी लाइफ स्टाइल को चेंज कर दीजिए। अगर आप बहुत ज़्यादा देर तक बैठने वाला काम करती हैं तो आप बहुत ज़्यादा देर तक मत बैठिए, आप वॉक ज़रूर करिए। आप दिन भर में सुबह या शाम से मिला के लगभग एक घंटे की वॉक आप ज़रूर करिए। अगर इस तरह की परेशानी है आपको, आधा घंटा आप सुबह रख सकती हैं, आधा घंटा शाम को रख सकती हैं। आप लगभग दिन में 40 से 50 मिनट की वॉक ज़रूर करिए। और उसके बाद आप अपने लाइफस्टाइल में ये भी चेंजेस लाइए कि आप अपने खान पान को भी बदलिए। अगर आप बहुत ज़्यादा फास्ट फूड लेती हैं या ऑयली फूड लेती हैं तो इस सब तरह के फूड को लेना आप कम कर दीजिए या बंद कर दीजिए। आप हरे पत्तेदार सब्जियां खाइए या आप रेड जैसे कि टोमेटो हो गया, इस सब तरह की चुकंदर हो गया, इस सब तरह की चीज़ें खाइए। और आप फ्रूट्स खाइए जिसमें कि बहुत ज़्यादा भारी मात्रा में फाइबर होता है और विटामिन मिनरल्स बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिससे आपको शरीर को, आपके बच्चेदानी को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा पहुंचेगा सूजन सही होने में। तो पहले तो अपनी इस सब तरह की आदतों को छोड़ दीजिए और उसके बाद आप कुछ उपाय ये करिए कि आप हफ्ते में तीन दिन, एक दिन छोड़ के एक दिन छोड़ के, इस तरह से आप हफ्ते में तीन दिन अजवाइन की धुनी दीजिए। अजवाइन की धुनी आपको तीन दिन अपने प्राइवेट एरिया की देनी है। अजवाइन की धुनी देने के लिए आप कोयले की आग बना लीजिए और उसके बाद उसमें आप अजवाइन डाल दीजिए और उससे जो धुआं निकले उस उससे आप अपने प्राइवेट पार्ट की धुनी दीजिए। तो आप जब इसको कई दिन तक करेंगी और इसको लगातार एक महीने तक करना है, आपको एक एक दिन के गैप पे करना है, यानी कि एक हफ्ते में आप तीन बार करिए, लेकिन इसको एक महीने तक आपको करना है। तो इससे धीरे धीरे आपके वेजाइना में जो भी इन्फेक्शन है या फंगल इन्फेक्शन है, आ, कोई भी ऐसी चीज़ें हैं तो वो सब सही हो जाएगा और आपके बच्चेदानी की मुंह की सूजन सही होने लगेगी। और जो दूसरा आप उपाय कर सकती हैं वो ये है कि आप फिटकरी के पानी की सिकाई करें, यानी कि आप एक बड़ा सा टब ले लें और उसके बाद उस टब में इतना पानी होना चाहिए कि जब आप उसमें बैठें तो आपका पूरा प्राइवेट एरिया अच्छे से उसमें डूब जाए। उस पानी को आपको पहले बॉयल करना है, उसमें फिटकरी डाल के आपको उस पानी को बॉयल करना है अच्छे से और उस उसी पानी में हल्का गुनगुना पानी होना चाहिए, एकदम ठंडा नहीं होना चाहिए। जब वो हल्का गुनगुना रहे तो उसी पानी में आप बैठ जाइए और उससे अपने प्राइवेट एरिया की सिकाई करिए। तो इससे, क्योंकि आप सभी को पता है कि फिटकरी ऐसी चीज़ है जिससे कोई भी जर्म्स हो, कोई इन्फेक्शन हो, तो इस सब चीज़ों को ख़त्म करने में बहुत आसानी मिलती है। तो आप इस तरह की सिकाई अगर डेली करेंगी तो ये सिकाई आपके वेजाइना के अंदर तक पहुंचेगी और जो भी सूजन है वो धीरे-धीरे सही होने लगेगी।
और इसके अलावा आप अजवाइन का पानी पी भी सकती हैं। उसका पानी पीने से आप, क्योंकि उसमें एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं, उसमें एंटीऑक्सीडेंट भी बहुत होता है और एंटी फंगल उसमें गुण होते हैं, तो इस सब वजह से जब आप अजवाइन का पानी डेली पिएंगी तो आपके पेट के रास्ते जो भी कीटाणु होंगे वो सब मर जाएंगे और आपकी बच्चेदानी के मुंह पे जो सूजन आई है वो धीरे-धीरे सही होने लगेगी। और इसके साथ साथ आप पानी भी खूब पिएं जिससे आप हाइड्रेट रहें, बिल्कुल भी डिहाइड्रेशन नहीं होना चाहिए, जिससे आपके शरीर में जो भी गंदगी है, जब प्रॉपर तरीके से आपके शरीर में पानी पहुंचता रहेगा तो जो भी शरीर की गंदगी है वो आपके यूरिन के रास्ते बाहर निकलती रहेगी। तो इसलिए अपने आप को हाइड्रेट रखें, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएं, जिससे जितने भी गंदगी है आपके शरीर की वो धीरे-धीरे बाहर निकल जाए और आपका शरीर बिल्कुल हेल्दी हो जाए। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर करें।